हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं सचिन आपके अपने यूट्यूब चैनल जीएसटी जीनियस में आप सभी का बहुत ही प्यारा प्यारा अभिनंदन, स्वागत एंड मोस्ट वेलकम है। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुत प्यारे होंगे एंड मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। आज हम बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की या यूएनओ की। अब ये संस्था बनाई क्यों गई, किस कारण से बनाई गई, इन चीज़ों के हमें क्या चाहिए, जवाब चाहिए और एक पृष्ठभूमि सबसे पहले हम क्या करेंगे, तैयार करेंगे। अगर हम देखा, अगर हम देखें तो यूएनओ की शुरुआत प्रथम विश्व युद्ध से मानी जाती है। प्रथम विश्व युद्ध अगर आपसे पूछे कोई कि प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ कब हुआ, तो आप बताएंगे 1914 से लेकर 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध चला। ठीक है, कब से कब तक चला? 1914 से लेकर 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध चला। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो विश्व के महान बुद्धिजीवों जीवी लोगों ने ये देखा कि जब विश्व स्तरीय पर कोई भी युद्ध होता है तो बहुत सारी हानियाँ होती हैं। कौन-कौन सी? राजनीतिक हानि, आर्थिक हानि एंड सामाजिक हानि, और लोगों की बहुत ही क्या होती है, मृत्यु होती है। तो इन देशों में सुलह समझौता या इन देशों को समझाने के लिए हमें किसका निर्माण करना चाहिए, एक संघ का निर्माण करना चाहिए जो सभी देशों का क्या, क्या करे, सभी देशों को लीड करे और सभी देशों को बताए कि युद्ध लड़ना एक गलत बात है। तो जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होता है तो यूएनओ की स्थापना की जाती है अस्थायी रूप से, लेकिन कुछ समय के बाद ये विफल हो जाता है और तुरंत बाद द्वितीय विश्व युद्ध क्या हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चलता है? द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 45 तक चलता है। जब द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चलता है और उस विश्व युद्ध में जो भी विजेता, जो भी देश जीतते हैं तो वो ये निर्णय लेते हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए, यूएनओ की स्थापना करनी चाहिए बहुत सख्ती से और स्थायी रूप से। तो देखिएगा उसी क्रम में क्या लिखा है इसमें, संयुक्त राष्ट्र एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसके चार्टर, चार्टर का मतलब समझते हो, कोई भी एक दस्तावेज, इसके चार्टर पर 26 जून 1945 को सैन फ्रांसिस्को में हस्ताक्षर हुए। अगर कोई भी आपसे पूछे कि 26 जून 1945 को जो यूएनओ का चार्टर था उस पर हस्ताक्षर कहाँ पर हुए तो, तो आप बताएंगे सैन फ्रांसिस्को में। ओके, इसके बाद जो कि 24 अक्टूबर 1945 को लागू हुआ और यही यूएनओ की स्थापना दिवस भी माना जाता है। संयुक्त राष्ट्र के प्रतीक चिन्ह में जैतून, जैतून याद रखना बहुत बार पूछा जाता है कि जो भी यूएनओ है उसमें क्या पाया जाता है, तो आप बताएंगे जैतून की दो शाखाएं ऊपर की ओर खुली हैं और उनके बीच नीली पृष्ठभूमि में विश्व का मानचित्र है। ओके, अब देखिएगा जब यूएनओ की स्थापना हुई तो किसी व्यक्ति ने तो की होगी यूएनओ की स्थापना। तो यूएनओ की स्थापना करने वाले जो व्यक्ति थे वो कौन थे, संस्थापक कौन माने गए हैं, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट माने जाते हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए इसका स्थापना दिवस कब मनाया जाता है या कब डेट को मनाया जाता है, तो आप बताएँगे इसका स्थापना दिवस 24 अक्टूबर 1945। ओके, किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, इसके बाद आता है इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो आप बताएँगे इसका मुख्यालय कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। अब होता है क्या, जब यूएनओ प्रारंभ में बनाया गया तो इसमें सिर्फ 51 देश ही क्या थे, शामिल थे। कितने देश शामिल थे? 51 देश शामिल थे। ठीक है, अब बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसे गोल्डन क्वेश्चन भी कह सकते हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन बना है कि जो इक्यानवा देश है, देश जो जुड़ा था यूएनओ से, वो कौन सा था, तो आप बताएँगे पोलैंड। ठीक है, इसको याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया, यूपीएससी एग्जाम में तक ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप सोच सकते हैं कि इस क्वेश्चन का स्तर क्या है। इसके बाद आता है कि यूएनओ या संयुक्त राष्ट्र संघ की जो भी आधिकारिक भाषाएँ हैं तो वो कौन सी हैं, ये भी पूछा जा सकता है कि कितनी है, तो आप बताएँगे सिक्स। अब कौन कौन सिक्स कौन कौन सी हैं, पहली अरबी आती है, फिर चीनी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, रूसी एंड स्पेनिश। ठीक है, अब ये पूछा जाता है कि वर्तमान प्रेजेंट समय में यूएनओ के कितने सदस्य हैं, तो आप बताएँगे 193, एक सौ तिरानवे। ठीक है, अब ये क्वेश्चन बनता है कि जो भी एक सौ तिरानवा देश था वो कौन सा है, तो आप बताएँगे दक्षिण सूडान। ये बहुत बार पूछा गया, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, you UP PCS में भी पूछा गया, यूपी पीसीएस लोअर में भी पूछा गया, और जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, जितने भी वनडे एग्ज़ाम होते हैं, उनमें बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब बात आती है कि जो भी यूएनओ बनाया गया था तो इसके उद्देश्य क्या थे। ठीक है, तो उद्देश्य की बात करते हैं, तो उद्देश्य इसके क्या थे, विश्व में युद्ध को रोकना। देखिएगा यूएनओ की जो स्थापना की गई थी उसका की पॉइंट अगर देखा जाए, जो उसका मुख्य उद्देश्य है वो क्या उद्देश्य है कि अब आगे चल के पूरे विश्व के सामने कभी भी ऐसी समस्या नहीं आए कि वह थर्ड विश्व युद्ध का सामना करे, क्योंकि युद्ध से आप लोगों को भी पता होगा, कोई भी अगर युद्ध देशों के बीच होते हैं तो उससे बहुत सारी देशों में क्या हो जाती हैं, परेशानियां हो जाती हैं। तो इसलिए यूएनओ ने क्या किया कि विश्व में युद्ध को रोकना, मानव अधिकारों की रक्षा करना, जो भी मानव के अधिकार होते हैं उनकी रक्षा करना, अंतर्राष्ट्रीय कानून को निभाने की प्रक्रिया जुटाना, सामाजिक और आर्थिक विकास उभारना, जीवन स्तर सुधारना और बीमारियों से लड़ना, इतने इसके मुख्य उद्देश्य थे। अब बहुत बार ये पूछा जाता है कि जो यूएनओ है इसके कितने भाग हैं? तो आप बताएँगे सिक्स भाग हैं। मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि यूएनओ के जो भाग हैं या जो भी उसके ये अंग हैं वो कितने हैं? तो आप बताएँगे कितने? छः अंग हैं। देखिएगा कौन कौन से होते हैं। पहला होता है महासभा, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं जनरल असेंबली। दूसरा होता है सुरक्षा परिषद, तीसरा होता है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, उसके बाद चौथा होता है सचिवालय, पांचवा होता है न्यास परिषद और छठवां होता है अंतर्राष्ट्रीय न्याय न्यायालय। ठीक है, तो देखिएगा आज ये जो वीडियो था ये पार्ट वन था। ठीक है, पार्ट सेकंड में मैं आपको छः भागों के बारे में बहुत ही स्पष्ट तरीके से बताऊंगा। I hope आप सभी को ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करना मत भूलिएगा। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। अपना एंड अपनों का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। धन्यवाद।